Punjab Kesari देख रहे सभी दर्शकों का मैं कविशा अरोड़ा बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। दर्शकों, स्कूल स्कूल वो जगह है जो हमारी नींव बनाती है और उस नींव में जितना अच्छे से मेहनत की होगी वो ही हमारे फ्यूचर को बिल्ड करती है। इसीलिए आज हम आपको लेकर आए हैं एंजल्स पैराडाइज और हमारे साथ यहाँ पर एमडी विक्रांत कपूर जी मौजूद हैं, जिन्होंने बहुत सारे ऐसे सुनहरे भविष्य वाले बच्चे अपने स्कूल्स की डिफरेंट ब्रांचेस से अ, निकाले हैं, जो कि बहुत सारे अ, स- अ, अपने अलग अलग फील्ड्स में बहुत अच्छा फ्यूचर बना चुके हैं। सो, विक्रांत कपूर जी, बहुत बहुत स्वागत है और बहुत बहुत कंग्रेचुलेट करना चाहूँगी आपको कि आज आपने एक और ब्रांच खोली है Garden Enclave में and this is so beautiful. I just had a tour of your school and I have always heard a lot about Angels Paradise. जब भी हम बात करते हैं कि प्रोग्रेसिव सोच की, like when there were like play pans का इतना ट्रेंड नहीं था, you were the one जिन्होंने इनिशिएट किया कि बच्चों को प्ले पैन में भी पूरा स्किल्स के साथ अ, पूरा उनकी स्किल्स को एनग्रेव करना चाहिए, किस तरह से उन्हें और प्रमोट करना चाहिए, बूस्ट करना चाहिए। You have done a lot for Amritsar and today it's your which Wow, sixth branch in Amritsar, all different areas of city are like यहाँ पे कह सकते हैं कि अमृत अ, Amritsar के different different uh, areas में, different different nick and corners में Angels Paradise is there and uh, बहुत अच्छा काम कर रहे हैं, तो बहुत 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 मुबारकबाद।
Six six branch in Amritsar. Thank you so much, thank you so much Kavisha ji for coming और पंजाब केसरी के दर्शकों को मेरा दिल से नमस्कार।
जी
डेफिनेटली uh, मैं ये बात कहना चाहूँगा कि जो कविशा जी ने बताया, मेरा ये मानना है कि बच्चों को टाइम मिलना चाहिए।
जी जी जी
बच्चे अगर एक एक डेढ़ डेढ़ घंटा ट्रैवलिंग में बता देंगे सुबह और एक घंटा वापस आने में, तो बच्चों के लिए लाइफ में टाइम ही क्या बचा।
जी बिल्कुल।
तो हमें होता है बच्चे हमारे पास नहीं आ सकते, एटलीस्ट हम तो बच्चों के पास जा सकते हैं। तो अलग अलग Area में या तभी अलग अलग एरिया में हम ब्रांचेस खोलते हैं कि जो आसपास के बच्चे हैं, तीन चार किलोमीटर के बच्चों को ज़्यादा ट्रैवल ना करना पड़े, अपने वो स्किल्स पे फोकस कर सकें, टैलेंट पे फोकस कर सकें, इंस्टेड ऑफ ट्रैवलिंग में धक्के खा रहे हैं बसेस में, वो ना हो बच्चों के लिए, यही मकसद है।
Wow, that's great. Not only uh, academically different fields of area where they can excel as well as for their family, क्योंकि बच्चे जब इतना इतना ट्रैवल करते हैं, सुबह निकलते हैं डेढ़ घंटा और शाम को घर पहुंचते डेढ़ घंटा लग जाता है, तो ना वो अपनी किसी स्किल पर काम कर सकते हैं, ना फैमिली को टाइम दे सकते हैं और उनका बचपन यूं ही गुम हो जाता है। और ये जो आपका आइडिया है ना, ideology of reaching to the kids, बल्कि यहाँ पर बच्चे आपके पास पहुंचे, आप बच्चों के पास पहुंच जाते हैं। Different areas of Amritsar you are situated and located in, and I really want to appreciate this effort of yours कि ये सोच आपकी बहुत अच्छी है कि बच्चों को ट्रैवलिंग में टाइम ना निकले बल्कि उनकी स्किल इम्प्रूव कर सकें। और मैं यहाँ पर बात ये करना चाहूँगी, like you have actually groom a lot, like बच्चों को आपने इतना ग्रूम किया है और साथ ही साथ एंजल्स पैराडाइज को भी उसी तरह से आपने एक बच्चे की तरह ग्रूम किया है। I really want to ask you what made you do all this. मतलब आपने एंजल्स पैराडाइज को तो अपना बच्चा माना ही, बाकी जितने स्कूल में जितने बच्चे भी आए उन्हें अपनी फैमिली का हिस्सा बनाकर उन्हें ग्रो किया।
एब्सोल्युटली, बहुत राइट ऑब्जर्वेशन है कविशा जी आपकी। मेरा ये मानना है कि एक शिक्षक की ज़िंदगी उसकी अपनी ज़िंदगी नहीं होती है, वो समाज के बच्चों के लिए होती है।
जी जी
तो I have dedicated my life to the children of the society.
जी।
मैं खुद को बहुत ग्रूम करता रहता हूँ, अलग अलग टैलेंट्स मैं अपने आप को ग्रूम करता रहता हूँ, और जस्ट because कि अगर मेरे में गुण है तभी मैं बच्चों को दे पाऊँगा।
Wow, that's great. Actually,
तो मकसद ये है कि बच्चों को हम बिल्कुल ऑलराउंडर बनाएं, because आने वाला भविष्य जो है वो हमारी एआई से कंपटीशन है। तो हमें ह्यूमन इंटेलिजेंस को इतना शार्प करना पड़ेगा कि हमारे बच्चे एआई को जो है पीछे छोड़ सके।
actually, बिल्कुल, you आर एब्सोल्युटली राइट, क्योंकि आ, कल को बहुत सारी ऐसी जॉब्स होंगी जिसमें एआई के साथ हमारा कंपटीशन होगा।
तो
हमारे ह्यूमन माइंड को अगर कंपेयर किया जाएगा तो एक ह्यूमन से नहीं बल्कि एआई से, कि एआई जितना एफिशिएंट है क्या हमारे बच्चों का दिमाग भी उतना एफिशिएंट है। सो वाओ, दैट्स ग्रेट। यहाँ पर तो I would say you have, you have got ten on ten and I have seen a podcast room as well, like इतने छोटे बच्चों के लिए podcast room, wow that's great, that's a beautiful thought as well I would say. ये कहाँ से आइडिया आया कि इतने छोटे बच्चों को भी पॉडकास्ट की जरूरत पड़ सकती है?
Basically I am a musician, I write, compose, sing and I am a public speaker.
wow,
तो मैं चाहता हूँ कि इस चीज़ से आपका जो है दम निकलता है असली लाइफ का, आपकी, आपको पता चलता है कि समाज से कैसे कनेक्ट करना है।
वाओ,
और पॉडकास्ट एक ऐसी अपकमिंग चीज़ है कि आने वाला फ्यूचर ही पॉडकास्ट का एक दूसरे को जानने के लिए।
जी,
तो बच्चों में स्किल होना चाहिए कि किसी से बात करनी है, बात करनी है, किसी की ज़िंदगी के बारे में जानना है, वो कैसे जान सकते हैं।
इंटरैक्ट कर सकेंगे। वाओ,
तो इसीलिए हमने एक पॉडकास्ट रूम डिज़ाइन किया है स्कूल में, जहाँ पे छोटे-छोटे बच्चे सेलिब्रिटीज़ के इंटरव्यू लेंगे। कविशा जी, हम आपको भी बुलाएंगे किसी दिन, हमारे स्टूडेंट्स आपका भी इंटरव्यू लेंगे, पूछेंगे आपकी जो, देखो हर एक की ज़िंदगी जो होती है एक बहुत सुंदर कहानी होती है, और कौन सी चीज़ किसको इंस्पायर कर जाए पता नहीं।
ओ वाओ, जी,
वो बच्चे भी जो कर रहे हैं इंटरव्यू वो भी इंस्पायर होंगे और लोग भी इंस्पायर होंगे, वही पर्पस है उसका।
वाओ, दैट्स ग्रेट. सो हमने देखा यहाँ पर ग्रेड वन तक आपका ग्रेड वन तक है, तो ग्रेड वन के बच्चों में अगर ये स्किल आ जाएगा इंटरव्यू लेने का तो मेरा तो करियर बहुत खतरे में डाल रहे हैं आप।
अभी अभी ग्रेड वन तक ओपन है। नहीं, आपका करियर बिल्कुल भी खतरे में नहीं है, आपको, आपको टीम नीचे मिलेगी ready.
Oh wow, that's great, that's great, that's the beautiful ideology because uh, जितना हमारा जो यूथ है हमारा, uh, मैं कहना चाहूँगी ये तो बच्चे हैं, ये जितने स्ट्रॉन्ग अली ये इनकी स्किल्स को जितना स्ट्रॉन्ग कर दिया जाएगा, कल को हमारा फ्यूचर, हमारा भविष्य कहीं ना कहीं, जब हम कहते हैं कि अब्रॉड की बात करते हैं कि वहाँ पर बहुत एडवांसमेंट है, there are things like जो हमारे इंडिया में नहीं है, उन सब के लिए ऐसी सोच वाले लोग, I would say Vikrant Kapoor ji की सोच वाले जो लोग हैं, they gonna help the nation to grow faster and compete all the अब्रॉड कंट्रीज़, जितनी भी फॉरेन कंट्रीज़ हैं, उन्हें कम्पीट करने में आपकी जैसी सोच का होना बहुत ज़रूरी है। And it was beautiful interacting to you. And हम लोग जल्द ही स्कूल का टूर भी करेंगे, जहां विक्रांत कपूर सर के साथ हम पूरी एक एक निक एंड कॉर्नर को एक्सप्लोर करेंगे और बताएंगे कहां पर क्या सोच के साथ किस चीज़ को क्रिएट किया गया है। और विक्रांत कपूर जी को एक बार हमारी तरफ से, पंजाब केसरी की तरफ से और साथ साथ हमारे दर्शकों की तरफ से फिर से many many congratulations. May you accelerate like this. ये जो स्पीड है आपकी कायम रहे, इससे भी आगे तेज बढ़े। Thank you so much for inviting us. Thank you. And आप बने रहे पंजाब केसरी पर, देखते रहे पंजाब केसरी, क्योंकि पंजाब केसरी है आपके दिल की धड़कन।